बॉलिवुड इंडस्ट्री में कई ऐसी अभी नेत्रिया रही है जिनका करियर शुरुआत में ही बेहद उचाय पर पहुचने के बाद अचानक लुड़क गया आई ये कुछ ऐसी बुला दी गई अभी नेत्रियों के बारे में जानते हैं पहले नमबर पर है मालीनी शर्मा साल 2002 में आई विकरम भट के फिल्म राज बाक्स आफिस पर बेहद सफल साबित हुई थी इस फिल्म में तीन प्रमुक किरदार थे दीनो मारियो, बिपाशा बासू और मालीनी शर्मा फिल्म में मालीनी शर्मा की एक्टिंग को काफी सराहा गया था लेकिन मालीनी इतने जबरदस्त शुरुआत के बाद भी मायन अग्री में ऐसी खोई कि आज तक किसे को सुराग नहीं मिला मालीनी इस वक्त कहा पर है और वो क्या कर रही है इसके किसी को खबर नहीं है का साथ दिया था अभीनेता राहुल रॉय और अभीनेतरी अनु अगरवाल ने अनु अगरवाल के बारे में तब कहा गया था कि शायद उन्होंने भारत के हर नौजवान का दिल जीत लिया है लेकिन धीरे धीरे अनु फिल्म इंडिस्ट्री से गायब हो गई करिब 21 साल बाद अचानक से वो लोगों को एकदम नए रूप में दिखी जब उन्होंने अपने साथ हुए हाथ से के बारे में लोगों को बताया तो लोगों की आँखे भराई अनु अगरवाल अब एक गुमनामी की जिन्दगी गुजार रही है सालों पहले वो एक दुरगटना की शिकार हुई थी जिसने उन्हें कोमा तक खेच लिया था तीसरे नंबर पर है मंदाकीनी जब कभी भी फिल्मों में नदियों और पहाडों का जिक्र आएगा बॉलिवुड के चाहने वालों को मंदाकीनी याद आएंगी साल 1985 में बॉलिवुड के शो मैन राच कपूर ने उन्हें अपने फिल्म राम तेरी गंगा मैली में एक ऐसी पहाडी लड़की के किरदार में ढाल दिया कि दर्शक इसके इतर मंदाकीनी को देख ही नहीं सके दिरे दिरे मंदाकीनी फिल्म इडिनस्ट्री से गायब हो गई अब उन्होंने फिल्म ने दुनिया से एकदम दूरी बना ली है तीसरे स्थान पर है भागिश्री सल्मान खान के साथ फिल्म मैंने प्यार किया से डेब्यू करते ही धमाल मचा देने वाली भागिश्री का जिक्र अब केवल तब होता है जिब सल्मान की गर्फरिंड के लिस्ट तयार की जाती है इस फिल्म से उन्होंने बेस्ट डेब्यू फिल्म फैर अवार्ड जीता लेकिन इसके बाद उनके करियर का ग्राफ लगातार नीचे जाता रहा अब भागिश्री के बेटे के फिल्म जगत में आने के क्यास लगाए जा रहे हैं पाँचवे नमबर पर है अंत्रामाली एक ही साल 2002 में फिल्म कंपनी आर रोड से तहल का मचा देने वाली अभी नेत्री अंत्रामाली ने दोनों ही फिल्मों में कमाल का काम किया था साल 2009 में शादी के बाद उन्हें नहीं देखा गया तो ये थी बॉलिवुड की उन भी नेत्रियों की कहानी